नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय हिंद। मैं अतुल अवस्थी स्वागत करता हूं सुबह 11 बजे रेलवे की railway alp की इस क्लास में। लेकिन एक आप लोगों को सूचना है, क्योंकि अभी मैंने अपने टेलीग्राम पे, अपने इंस्टाग्राम पे या अपने मेरे जितने फॉलोअर्स हैं या जो मेरे विद्यार्थी हैं, मैंने सबको ये फोर्सफुली कहा है कि एसएससी जीडी का फॉर्म सभी को फिलअप करना है। सभी लोग एसएससी जीडी का होना नहीं होना, सिलेक्शन लेना ना लेना एक अलग बात है। जिंदगी में एक ज्वाइनिंग लेटर ऐड करना है, क्योंकि इस ब्रह्मांड में सबसे आसान एग्जाम एसएससी जीडी होता है और एसएससी जीडी में 26,146 वैकेंसी आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो आशा करता हूं कि इस बार आप लोग बड़े ही जोर शोरों के साथ आप मेरे साथ इस बार जुड़ेंगे। और मैं आप लोगों को फिर कह रहा हूं कि इस बार एसएससी जीडी में क्रांति लिखने के लिए हम सभी तैयार हैं। और कल ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि उसकी नोट्स के लिए आप सभी को क्या करना है। सारी बुक्स, सारी किताबें, सारी टेस्ट सीरीज, आपको अपने घर की चौखट भी नहीं लांघनी है, कहीं नहीं जाना है और किसी को बताना नहीं कि तुम तैयारी कर रहे हो। और अगर जब तुम्हारा फाइनल सिलेक्शन हो जाए तो दुनिया को यही लगेगा, यार इस बंदे को नौकरी मिल गई, ये कैसे नौकरी पा गया, ठीक है ना। तो बस यही मैसेज सब पे जाना चाहिए। तो अगर आप सभी तैयार हैं तो चले फिर आज के सेशन की शुरुआत करें। देखें आज क्या कुछ है आप लोगों के लिए और कैसे कैसी चीजें आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। और अगर मजा आ जाए तो भैया अमित हमारे साथ हैं, भानु हैं, हिमांशु तिवारी हैं, धर्म कुमार जी हैं, अमित कुमार हैं, अमित शुक्ला हैं और अमृता गुप्ता हैं और सारे बच्चे। और इन बच्चों का कोटिशा धन्यवाद कि जो बच्चे मेरे साथ रेगुलर जुड़ते हैं और हमेशा मुझे बताते हैं कि मेरी क्लास उनको कैसी लगती है। So thank you, thank you so much for your love and support. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं, एक बार देख लेते हैं कि दो सेकंड इसको थोड़ा सा सही से लगा देते हैं। चलो, ये वो लोग हैं जो रेगुलर मेरी क्लास में जुड़ते हैं। इन सभी बालकों का कोटिशः धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस तरीके से मेरी क्लास में जुड़ने के लिए। और आज के सेशन में फिर आप लोगों को ये महसूस करा दूंगा कि सर आपने दिल खुश कर दिया, बेहतरीन टाइप के क्वेश्चंस हम लोगों ने आज डिस्कस कर लिए। तो चलें फिर शुरुआत करें आज का session. Are you ready for the session? और बेहतरीन तरीके से लेकर आज के हम सेशन की शुरुआत करते हैं। ये रहा आज का पहला सवाल। आप आराम से बताइए कि अगर किसी घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय हो रहा है तो इसे दर्पण में देखा जाए तो क्या समय दिखाएगा? अगर एक घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय हो रहा है तो मिरर में देखने में क्या दिखाएगा? क्या ये पंद्रह सेकंड का सवाल था या मैं टाइम पास कर रहा हूं? या पंद्रह सेकंड का सवाल था या मैं सच में टाइम पास कर रहा हूं? आप सहमत हैं? ये पंद्रह सेकंड का सवाल था, हां या ना? कम से कम ये बोल के चलिएगा। जय हिंद। राहुल कुमार, पूजा कुमारी, विवेक कुमार भैया, अमित, दीपक भैया, खुश रहो। अगर मैंने कहा तो ये चीजें अब आपको याद हो जानी चाहिए कि अगर बारह घंटे का समय है, बारह घंटे का समय है तो हमेशा उसको माइनस कितने से करेंगे? ग्यारह साठ से। अगर मैं आपसे कह रहा हूं, अगर हम मैं आपसे कह रहा हूं बारह घंटे का समय तो किससे माइनस करेंगे? ग्यारह साठ से।
24 घंटे का समय है तो किससे माइनस करेंगे? 2360 से। किससे माइनस करेंगे? 2360 से। अब मेरी बात याद रखना, अगर तीन बज के चालीस मिनट का समय हो रहा है तो तुम्हारे जहन में एक आदत बसी हुई होनी चाहिए। पूछो क्या? एक आदत बसी हुई होनी चाहिए। पूछो क्या? मैं मानता हूं कि सॉल्व कर देंगे, आंसर आ जाएगा, लेकिन तुमको ये ये तुम्हारी आदत में होना चाहिए कि भले मुझे इसको घटाने में नैनो सेकंड लगे, एक सेकंड से भी कम समय लगे, लेकिन नहीं घटाऊंगा। क्यों? रघुपति राघव राजा राम, जितना पैसा उतना काम। यानी ये कभी नहीं हो सकता, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं। बचा क्या? आठ बीस बिल्कुल सही जवाब है। और अभी से आदत बना के रखो कि ऑप्शन एलिमिनेट करके ही जवाब देना है, ऑप्शन एलिमिनेट करके ही जवाब देना है। नहीं ये कि ये बैच रेलवे के लिए, railway alp, तो इसको कम से कम हर एक फॉर्मेट में आप इस बैच को देख सकते हैं। मैं आपके सामने नहीं आऊंगा। ये रहा आपका टाइमर, जल्दी से सोचो आंसर क्या होगा। ये रहा आपका टाइमर, जल्दी से सोचो आंसर क्या होगा। आराम से कैलकुलेट कर लो, 21 सेकंड आपके सामने है, मैं आपके बीच में नहीं आता, लेकिन आप अगर इसको अंडर एस्टिमेट कर लोगे तो इसका कोई इलाज नहीं है, इसको आपको प्रॉपर सॉल्व करना ही पड़ेगा, इसके अलावा आपके पास कोई विकल्प नहीं है। अब मेरी बात बहुत गौर से सुनिएगा, जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं, बात मेरी सही लगे तो समर्थन करना। पूछे क्या? बोले अतुल सर देखिए ये 11 लिखा हुआ है, बोले हाँ सर, 11 का हमने 3 गुना किया प्लस 2 कर दिया, ग्यारह तिहाई तैंतीस में 2 जोड़ दिया तो कितना हो गया? 35 हो गया। फिर अगर हमने 35 मल्टीप्लाई बाई 3 कर दिया और देन प्लस 2 कर दिया, पांच तिहाई पंद्रह दो सत्रह, यानी यूनिट डिजिट 7, यानी 107 आना चाहिए। ये बताओ पहले किसको नहीं समझ में आया? मेरी क्लास में अगर मैं 15 क्वेश्चन भी कराऊं ना तो तुम ये कह सको कि सर 15 जितने टाइप के आपने क्वेश्चन कराए वो सब समझ में आए, मजा आ गया, दिल खुश हो गया, है कि नहीं? आ रही बात समझ में? बहुत ही शानदार, लाजवाब, जिंदाबाद, एक नंबर, जबरदस्त। ठीक है, तो चलो अब यहां पे हम देख लेते हैं ऐसा कहां हो रहा है। देखो चार तिहाई बारह दो चौदह, चौदह अट्ठाईस, चौदह तिहाई बयालीस, दो चौवालीस। आ रहा है समझ में? खुश रहो, खुश रहो बेटवा, खुश रहो, खुश रहो। तो ये बात याद रखिएगा, जितने तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारा तरीका क्लास में ही खत्म होना चाहिए। अब आप पहले सवाल देखो, आप देखते ही अरे सर इतने ट्रायंगल हैं, एक दो तीन चार ट्रायंगल है इसमें। पहले क्वेश्चन देखो वो पूछा क्या है, कम से कम कितने रंगों का प्रयोग किया जा सकता है कि सभी रंग एक साथ ना आए। सोचो कितना ट्रिकी सवाल है, जरा सोच के देखो। पहले क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन में मुझे बताना कि इस बार सुबह 11 बजे अतुल सर को सुन लो, तुमको पहले से अच्छा महसूस ना कराए तो जो कह दोगे सर हार जाऊंगा।
आराम से सोच लो, बिल्कुल दबाव नहीं बनाऊंगा। मजेदार सवाल लगे तो बस मुझे इतना बता देना कि कम से कम कितने रंगों का प्रयोग किया जा सकता है कि रंग एक साथ ना आए, यानी कलर रिपीट ना हो। सोचो, कलर रिपीट ना हो, कलर रिपीट ना हो, जल्दी से सोच लो। हाँ बहुत ही बढ़िया, तीन चार तीन दो। और मेरी बात पे भरोसा नहीं करना, गलत होगा तो सॉरी अतुल सर बोलोगे ना, गलत किए तो सॉरी अतुल सर बोलोगे ना, बोलो हाँ या ना, सॉरी बोलोगे ना। देखो आंसर सबका गलत है और आंसर क्या आएगा, ये रहा। यहां रिपीट नहीं होना चाहिए। और वैसे देखो सभी रंग एक साथ ना आए, यहां आंसर तीन नहीं होगा, यहां आंसर सिर्फ दो ही होगा। वो बाई मिस्टेक लिख गया है, वो आंसर तीन नहीं होगा बेटा, उसको सही कर लो, आंसर तीन नहीं होगा, तीन नहीं होगा, आंसर सिर्फ दो होगा। बोले सर वो कैसे, आओ हम प्रूफ करेंगे ना, आओ हम प्रूफ करेंगे कैसे, जरा मेरी बात ध्यान से समझना, बात सही लगेगा तो समर्थन करना। देखो इसे मैंने, इसे, ये, इसे, ये, इसे देख रहे हो, ये, इसे मैंने ये कलर कर दिया, ठीक, कोई दिक्कत? चलो रिपीट नहीं होना चाहिए कलर। अगर मेरी बात सही लगे तो समर्थन करना, अंधा सपोर्ट नहीं। ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, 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 ठीक है, रिपीट नहीं होगा कलर। मैं जो नई चीज सिखा रहा हूं बहुत ध्यान से समझना, एक साथ नहीं आना चाहिए ना। चलो ठीक है, एक साथ नहीं आएगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। कैसे, जरा देखो, कलर एक साथ नहीं आएगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। कलर एक साथ नहीं आएगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। ध्यान से देखना, बात सही लगे तो समर्थन करना, ठीक है। अब जरा देखो, अगर मैं इसीलिए एक एक करके आप बच्चों की तरह कलर करके सिखा रहा हूं कि एक साथ नहीं आएगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। ये देखो, ठीक है, एक साथ नहीं, इसके साथ नहीं आना चाहिए, है ना, इसके साथ नहीं आना चाहिए, तो ये कलर इस पे होगा, इस पे होगा, ये देखो ऐसे होगा, ठीक है। ये कलर अब यहां नहीं होगा क्योंकि रिपीट हो जाएगा, ये कलर यहां होगा। अच्छा बताओ, सहमत हो तो मेरी बात पे समर्थन करना, नहीं मेरा काउंटर दे दो, मुझे बोल दो कि नहीं सर आप गलत कर रहे हैं। और ये कलर यहां पे होगा। ये मैं सिर्फ समझाने के लिए इतना छीछा लेदर कर रहा हूं ताकि आपको क्वेश्चन का मतलब समझ में आ जाए कि मैं कह क्या रहा हूं। ये समझ में आया? अब मेरी बात समझ रहे, कोई भी कलर रिपीट नहीं होगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। पूछो कैसे, देखो कोई भी कलर रिपीट नहीं होगा, रिपीट नहीं होगा कोई भी कलर।
कोई भी कलर रिपीट नहीं होगा। रिपीट हुआ क्या? कोई कलर रिपीट हुआ? पहले बताओ मेरा कहना सही है या नहीं, पहले बताओ मेरा कहना, मेरी वजह से मत बोलो यार, मैं यही चाहता हूं कि ये मत बोलो अतुल सर ये कह रहे हैं इस वजह से। सिर्फ दो ही कलर होंगे कि नहीं होंगे, आपस में रिपीट नहीं होंगे, दो कलर होंगे। एक्सेप्टेड हो तो यस सर बोलो कि हाँ सर, अगर इस तरीके के सवाल, यानी अब इस तरीके के सवाल बिटवा, अब इस तरीके के जो सवाल हैं वो ट्रेंडिंग सवाल है, अब इस तरीके के सवाल जरूर पूछे जाते हैं। ऐसे ऐसे एक ट्रायंगल बना देगा, ऐसे ऐसे एक ट्रायंगल बना देगा और आपसे पूछेगा कि इसमें से कौन सा है जो कलर रिपीट नहीं होना चाहिए, इसमें कलर रिपीट नहीं होना चाहिए। बताओ कहीं रिपीट हो रहा है कलर? बोलो कलर कहीं रिपीट हो रहा है? तो आशा करते हैं सहमत होगे। इसलिए ये नहीं सोचा करो कि सर, मैं इसलिए बताता हूं कोई नए टाइप का सवाल है तो कम से कम ये कर सको कि हाँ सर इस तरीके का सवाल हमसे हो जाता है। चलो इसका आंसर बताओ। 20 15 के साथ कुछ भी करो मुझे 24 लाके दो, 20 और 15 के साथ कुछ भी करो तो मुझे ये 24 लाके दो, और मजा आ जाए तो मुझे एक बार बताना सर दिल खुश कर दिया आपने। नहीं बेटा आप समझे नहीं, उसने बोला कम से कम कितने रंग इस्तेमाल किए जाएं कि वो आपस में रिपीट ना हो। सोचो। हाँ बेटवा ऐसा भी होता है, ये सुन के क्लियर। अब देखो जो आज की क्लास में नहीं है उनका नुकसान हुआ कि नहीं, जो आज की क्लास में नहीं है उनका नुकसान हुआ कि नहीं हुआ। मैं आपको यही चीज समझाना चाह रहा हूं, ये जितनी जल्दी समझ जाओगे आपको उतनी जल्दी क्लियर हो जाएगा कि सर की, सर का कहना सही है या गलत। बहुत ही शानदार, जल्दी से करके देखो। अब मैं इसका आंसर बताऊं ना, पता तुम्हारा रिएक्शन कैसे होगा? अरे मोरी मैया ये सब भी होता है क्या? अब ये जो आज की क्लास में नहीं है वो लाइफ टाइम सोचेंगे अरे यार ये चीजें तो मैंने देखी ही नहीं। इधर आओ, सुनो तो पहले, इधर आओ, इधर आओ, तुमको एक नई चीज दिखाते हैं, इधर आओ। पूछे क्या सर? जब भी ऐसा सवाल होता है ना, मेरी बात बहुत ध्यान से समझना। उसने कहा कि टू प्लस जीरो तो यानी टू आ गया, बोले हाँ सर। वन प्लस फाइव यानी सिक्स आ गया, बोले हाँ सर। इनको जोड़ लिया, इनको जोड़ लिया, बोले हाँ सर। अब हमने क्या किया, अब हमने क्या किया, टू प्लस सिक्स कर दिया, टू प्लस सिक्स कर दिया, तो ये कितना हो गया, आठ हो गया। और आठ का तीन गुना कर दिया तो आठ त्रिक चौबीस हो गया। अब आप क्या करोगे, अरे मोरी मैया यहां तक होता है क्या भैया, हैं? बोलो समझ में आए कि नहीं? अब जैसे चौसठ है तो ये सिक्स प्लस फोर है, ठीक, थर्टीन है तो ये वन प्लस थ्री है, तो छह चार दस हो गया, तीन एक चार हो गया, तो उसने जैसे दो और छह जोड़ा ना आठ हो गया, तो दस चार उसने क्या कर दिया, चौदह कर दिया, चौदह का तीन गुना कर दिया, चौदह अट्ठाईस, चौदह तीन बयालीस, यानी फोर्टी टू आ गया। वो फोर्टी टू यहां पे लिखा हुआ है। कितने लोगों को नहीं समझ में आया मुझे बताओ, कैलकुलेशन समझ में आया कि नहीं आया पहले बताओ। अब ये कह दो और ये सब जो आज की क्लास में नहीं है वो जिंदगी में नहीं ढूंढ सकते इसको। मैं कहता हूं something is better than nothing, कम से कम रीजनिंग में फ्री का नंबर होता है तो एक एक दो, चार दो छह, छह दो आठ, तो कम से कम ऐसे कर तो सकते हैं ना। आठ दो दस हो गया और एक एक दो हो गया, दस दो बारह हो गया, बारह तीन छत्तीस हो गया। Thirty six will be the right answer. Shivani आप समझ में आया? बारह तीन छत्तीस will be the right answer, छत्तीस बिल्कुल सही है। अच्छा अब ये समस्या है, ये मैं आपको बार बार कहता हूं करके दिखाओ, दिमाग लगाना और बात सोचना कि ये होना क्या चाहिए, करके दिखाओ इसको। ये इतना कठिन नहीं है, लेकिन मैं बार बार कहता हूं इसको सोच के दिखाओ क्या होगा। बात सही लगेगा तो समर्थन करना। लगा लो दिमाग, 21 सेकंड है आपके पास। अगर पॉवर्टी का संबंध अनएम्प्लॉयमेंट से है तो एनीमिया का संबंध किससे होगा? यानी निर्धनता का संबंध अगर बेरोजगारी से है तो अरक्तता का संबंध क्या होगा? एनीमिया जैसे होता है खून की कमी हो जाता है जब आयरन के इंजेक्शंस लगने लगते हैं आपको, है ना, तो ड्रॉट, डेथ, लिटरेसी क्या होता है? तो याद रखना एनीमिया किसकी वजह से होता है? एनीमिया से मृत्यु हो जाती है, स्वाभाविक सी बात है, खून की कमी होगी तो इंसान की मौत निश्चित है। जब सूखता है इंसान यानी उसके अंदर पौष्टिकता की कमी हो जाती है तो स्वाभाविक सी बात है अरक्तता होता है। कुपोषण होता है यानी ठीक से भोजन नहीं, आयोडीन नमक नहीं मिलता है, घेंगा होंगा हो जाता है, या फिर इलिटरेसी होती है, पढ़ा लिखा नहीं होता तो उसे पता ही नहीं रहता कि एनीमिया होता क्या है। अब ये चीजें समझने वाली बात है। निर्धनता का संबंध बेरोजगारी से है, निर्धनता का संबंध बेरोजगारी से, यानी बेरोजगारी है इसी वजह से निर्धनता है। पास में नौकरी चाकरी नहीं है इसीलिए तो निर्धनता है। पावर्टी इसलिए है क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट है। अरक्तता इसलिए है क्योंकि आप कुपोषित हैं। अगर आप कुपोषण होंगे, कुपोषित होंगे, ये याद रखना, अगर आप कुपोषित होंगे तो ये याद रखना आपको एनीमिया होना तय है। कुपोषित मतलब टाइम से खाना पीना नहीं मिलेगा, आपका ये जो टमी है ये नहीं भरा रहेगा तो आप डस लिए जाएंगे। अब आप बहुत हीरो बन रहे हैं, I think it's B will be the right answer you know sir, and third will be the right. आए रे सर वो देखा नहीं मैंने। तो हम बार बार कह रहे हैं बेटा जी सावधानी हटी और सब्जी पूरी बटी, तो थोड़ा सा सुन लो नहीं तो डस लिए जाओगे। हाँ अब जिसको जिसको सिलॉग नहीं आता, आओ भैया सबसे आगे आओ, इधर आओ इधर आओ, सब सबसे आगे आओ, उठ के आगे आओ, जल्दी से आगे आओ। जिनको नहीं आता सिलॉग, अरे मोरी मैया सर ये तो कभी हमको समझ में नहीं आया। और अगर इस क्वेश्चन का जवाब तुमने खुद दिया तो आज के बाद हमसे ये मत कहना कि सर रीजनिंग बहुत कठिन है रे बाबू भैया, हमको समझ में नहीं आएगी। तुम आराम से सोच लो, कोई दबाव नहीं है, कोई दबाव नहीं, आराम से सोच लो। बात सही लगेगा तो समर्थन करना कि मैं जो कह रहा हूं उस बात पे कितनी सत्यता है। आराम से दिमाग लगा लो, मैं आपको बिल्कुल दबाव नहीं बनाऊंगा कि नहीं तो इसका आंसर क्या होगा बताओ।
2023 से 31। अब मेरी बात जरा समझना, मैंने सभी बच्चों को समझाया कैसे, लोगों को याद कैसे रहता है वाई अतुल अवस्थी, क्यों मेरी क्लास ज्वाइन करो। मैं कहता हूं कि जब ऊपर दोनों कहीं नेगेटिव, नो, नॉट, नेवर ऐसा कुछ दिख रहा है नहीं, तो इसका मतलब ये सारे के सारे देवता हैं। जहां पॉजिटिविटी है, पॉजिटिव दे, देवता क्या होते हैं, पॉजिटिविटी होते हैं, यानी all man are good, Ramu is a man, कुछ नेगेटिव नहीं है, कुछ भी नेगेटिव नहीं है, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, देवता है। और ये क्या है, राक्षस है, है ना, राक्षस है। और जब ये ऊपर देवताओं के बारे में बात हो तो नीचे राक्षस कभी भी सही नहीं होता। In a positive statement negative conclusion never be follow with 100%, it's a standard statement. In a positive statement negative conclusion never be follow with 100%, it's a negative statement. तो ये इट्स जस्ट अ स्टेटमेंट, मतलब नेगेटिव नहीं, इट्स जस्ट अ स्टेटमेंट कि अगर ऊपर सकारात्मक कथन है तो नीचे नकारात्मक निष्कर्ष कभी भी 100% अनुसरण नहीं करेगा। अगर नहीं सुनोगे तो लपेट लिए जाओगे बेटा, ये याद रखना। अगर उसने बोला ऑल मैन आर गुड, देखो सारे मैन क्या है, गुड है, बोलो हाँ, सारे मैन क्या है, गुड है। रा, फिर क्या है, Ramu is a man, Ramu क्या है, मैन है, तो रामू इज अ गुड, स्वाभाविक सी बात है, रामू इज गुड, बी सही है, रामू इज अ गुड। बोलो बोलो जादव, शिवानी, आ रहा है बिटवा समझ में? गुलजार इद्रिसी कैसा है मेरे भाई? आशुतोष कैसे हो भैया? माता रानी खूब सद्बुद्धि दे बेटवा, खूब उन्नति कराए। कम से कम जो मैं पढ़ाऊं ये कह सको कि सर दिल बाग बाग हो गया, मजा आ जाता है, है कि नहीं? हाँ चलो जल्दी से बताओ टाइमर के साथ। ये है टाइमर, मैं नहीं आऊंगा बीच में, ये है टाइमर। ना हो पाए तो एक बार बता दो कि सर कैलकुलेशन हुआ में थोड़ा सा समस्या हो जाती है। अब जैसे हम इस पे बताएंगे तो कहोगे सर ये कौन सी बात है, लेकिन होता ऐसा ही है, ट्राई करके देख लो। अब नहीं आया तो गुरुजी इंग्लिश में आज अगर अमेरिका <laughs> हिमांशु बहुत मारेंगे। इधर देखो, अगर मैं आपसे बोलूं इधर आओ, जैसे ये कैलकुलेशन है बेटा, एग्जाम में 100% ऐसा कैलकुलेशन आएगा बेटा, 100% आएगा। और एसएससी जीडी वालों मान लो कहा सुबह भी इसे सुन लिया करो, ये 10 है, बोले हाँ सर, 10 का उसने 3 गुना किया और प्लस 20 कर दिया। बोले सर आप इस तरीके से कुछ भी कर देंगे क्या? मैंने कहा बेटा जी ये जो नंबर होते हैं ना, ये अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा, यानी यहां कुछ भी होगा तुम कभी भी चू से चा नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसा भी होता है। वो कहेगा 10 तिहाई 30 हो गया महाराज, 30 में से 20 जोड़ दिया, 30 20 50 हो गया, अब ये 30 20 50 हो गया। बोलो हाँ या ना? अगर ये मैंने 12 है तो 12 का मैंने 3 गुना कर दिया और प्लस 20 कर दिया तो 12 तिहाई 36 हो गया, 36 में अगर 20 जोड़ दिया तो ये 56 हो गया, then 56 will be the right answer my dear.
नहीं समझ में आया। 36 प्लस 20 will be the 56। आ गया समझ में? I think it should be, हाँ है कि नहीं? चलो अब एक और तूफान दिखाते हैं, ये करके दिखाओ। तुमको एक तबाही तरीका सिखाते हैं। अगर तुमको लगे कि सर आज आपने कुछ नया चीज सिखा दिया तो आज सेशन के अंत में मुझे thank you बोल के जाना बस, है ना। आज बहुत ही शानदार ट्रिक समझाते हैं कि कैसे होता है। पहले तुम अच्छे से कर लो, बात सही लगेगा तो मेरा समर्थन करना। आराम से सोच लो, मैं आपको बिल्कुल परेशान नहीं करूंगा कि ये तुमने कैसे कर दिया, कुछ नहीं, आप आराम से सोच लो। ये रहा आपका टाइमर, आपको हम बिल्कुल परेशान नहीं करेंगे, आराम से सोच लो। अब तुम जरा सा गौर फरमाना, अगर गलत करते हो तो इसमें कहीं ना कहीं नुकसान तुम्हारा है। जैसे इसमें देखो, अगर तुम ये देखो कि ये एक दूसरे के अपोजिट हैं, बोलो हाँ या ना। जे क्यू जंगल क्वीन, जो तुम्हारे जैसे होता है ना जैकलिन फर्नांडिस बोलोगे जे क्यू से तो तुम्हारे बजट में नहीं है, लेकिन जंगल क्वीन दोनों अपोजिट है, बोले हाँ सर। तो एम का अपोजिट एन होना चाहिए। रघुपति राघव राजा राम, जितना पैसा उतना काम, शुरू में एन के सिवा कुछ नहीं आएगा, है ना, जितना पैसा उतना काम। किसी ने कह दिया अरे यार अभी टी बचा है, एस बचा है, बोले जाओ निकाल लो ना। बोले करने में कितना सेकंड लगेगा, 2 सेकंड ही तो लगेगा। मैंने कहा मेरा 2 सेकंड बचा ना, गहरी सांस लेने में समय बिता दूंगा, मैं जबरदस्ती समय थोड़ी ना दूंगा कि वो मैं बहुत स्टैंडर्ड बच्चा हूं, I am so very well, एक एक क्वेश्चन सॉल्व, ऐसी तैसीम गया बर मरे चाहे कन्या दक्षिणा से, मतलब दक्षिणा मिल गई ऐसी तैसीम गया चाहे दुनियादारी। काम उतना करो जितना जरूरी हो, ये आदत में डाल लो, भले तुम्हारा 1 सेकंड बच रहा है, आदत पड़ जाएगी, आगे तुम्हारा 2-2 मिनट बचने लगेगा, 3-3 मिनट बचने लगेगा, अंत में लड़के जूझ रहे होंगे, तुम्हारा 20 मिनट 15 मिनट पहले पेपर खत्म हो जाएगा कि अब मैं क्या करूं। बात समझे? तो ये होता है क्वेश्चन छूने का तरीका, है ना। तो क्वेश्चन उतना करो जितना आप देखो, मैंने ना टी देखा ना एस देखा ना एल देखा ना टी देखा, ऐसी तैसी में जाए। सहमत हो? ये दोनों अपोजिट हैं, अपोजिट हैं। देखना हो तो देखो ये अपोजिट है, ये देखो ये अपोजिट, क्यों देखूं मैं इन लोगों को, उतना देखो जितने में जरूरी है। ये देखो, आओ आओ, एक शानदार तरीका बताते हैं, एक तुमको शानदार तरीका बताते हैं। अगर तुमको लगे कि अतुल सर के पास मसाला मिलता है और रीजनिंग की प्रिपरेशन सर के पास अच्छी हो जाती है, तो आपका स्वागत है मेरी क्लास में। आज तुमको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताते हैं। हाँ, ट्रू लाइन, तुम लोग मेरे इंग्लिश का मजाक उड़ाते हो ना, सही सही बताना, मजाक उड़ाते हो ना, ठीक है, तुम लोग मेरे छोटे भाई हो, उड़ा लो। मिस करोगे मेरी इंग्लिश को, जिस दिन मेरी क्लास नहीं चलेगी ना उस दिन इसी इंग्लिश को मिस करोगे कि यार गुरुजी की आज इंग्लिश नहीं हुई यार, थोड़ा बड़ा अजीब सा महसूस हो रहा है। तुम लोग मेरी इंग्लिश का मजाक उड़ाते हो ना सर, इट्स मतलब मारेंगे बहुत, बता दे रहे हैं अगर इंग्लिश के बारे में कुछ भी बोले तो। सीखना हो तो अपॉइंटमेंट ले लेना, अमावस्या की रात को, रात में वही करीब बारह साढ़े बारह बजे शमशान घाट में सिखाता हूं मैं। <laughs> इस लेवल की इंग्लिश सीखना है तो अरे चलो, it's a part of fun. आ जाओ इधर आओ, इधर आओ। देखो बेटवा, जानते हो ऐसे क्वेश्चन की ना प्रैक्टिस जरूरी है। जैसे तुम इसको अंडर एस्टिमेट कर दो, अरे सर ये हमसे नहीं हो रहा है, सर इधर आओ। देखो प्रॉब्लम क्या होती है हमारे साथ, जैसे मान लो ये कैलकुलेशन है, अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमें क्या कैलकुलेट करके लाना है। तो जो नंबर बड़ा होता है, ये हमेशा कोई रूल नहीं है, 99% सही होता है कि यही हमेशा इन दोनों को ऐसा कैलकुलेट करो कि ये आ जाए। उसने क्या किया, इसे दो से डिवाइड किया बेटा और इसमें दो का गुणा कर दिया, ये हो गया दो तिहाई छह और ये हो गया ग्यारह दूना बाईस, यानी यहां पे ये हो गया three plus twenty two is equal twenty five. यहां पे बेटा डिवाइडेड बाई टू, दो चौको आठ हो गया, डिवाइडेड बाई टू छह दूनी बारह हो गया, बारह में यानी चार जोड़ दिया, बारह चार सोलह हो गया, divided by two multiply by two, दो छह का बारह, पांच दूना दस, यानी सिक्स प्लस टेन बराबर sixteen. That's why sixteen will be the right answer. कितने लोग सहमत हो मेरी बात से, बताओ ना, कितने लोग सहमत हो? मेरा कहना सही है या नहीं? मेरा कहना सही है, समझ में आया कि नहीं आया? अगर किसी को तकलीफ हो, कष्ट हो, पीड़ा हो, समस्या हो, बाधा हो, कलेश हो तो आओ डस लो मुझे, लेकिन मैं बार बार कहता हूं पहले से बेहतर। अब तुमको आओ, अभी का सबसे तूफानी ट्रिक, तूफानी ट्रिक, अगर लगे कि हाँ सर आज आपने दिल खुश कर दिया तो मुझे बताना, आज सबसे तूफानी ट्रिक बताऊंगा इसकी, आराम से सोच लो। मैं जो बताऊंगा उसके अलावा एक ट्रायंगल एक्स्ट्रा नहीं हो सकता, चैलेंज देता हूं। सोचो ग्यारह सेकंड दिया है, अब सोचो जिसमें ग्यारह सेकंड दिया है, खुश रहो बेटा, खुश रहो। मैं एक बार मैसेज पढ़ लेता हूं कि आप लोग क्या मैसेज कर रहे हो, एक बार मैं मैसेज पढ़ लेता हूं, देखें क्या मैसेज कर रहे हो। हाँ हाँ गुरुजी, मैं एसएससी जीडी का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं कर पा रहा हूं, हेल्प कीजिए। I agree with you. हाँ ठीक है भैया, खुश रहो, सही आ गया समझ में, वाह। जल्दी से यार बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी सारे लोग बताओ। अगर गिन लेते हो तो ठीक है, नहीं गिनते तो सॉरी बोल दो। अच्छा नयन, तुम्हारा मान लो हम नाम ले लेंगे, तुम्हें पद्मश्री मिल जाएगा, भगवान करे यार तुम खूब आगे बढ़ो यार। जल्दी से सोचो। अब देखो मेरी बात समझो, अगर नहीं कर पाते हो तो एक्सेप्ट कर लो कि सर हमसे नहीं हुआ। आओ तुमको हम बताते हैं, मैंने आपको क्या आपको सिखाया है कि रघुपति राघव राजा राम, जितना पैसा उतना काम। मतलब कि पहले हम फॉर्मूला फॉर्मूला देखेंगे।
फॉर्मूला देखेंगे। जो नए बच्चे हैं बेटा जी सीख के चलना, जिंदगी भर अतुल अवस्थी आपके काम आने वाले हैं। कभी भी किसी भी ट्रायंगल को ऐसे काटा जाता है तो बोले सर ये पढ़ते पढ़ते हमारी जबान घिस गई है, हम इतना पढ़ चुके हैं कि ये हमको रट चुका है। हमने कहा वाह रे मेरे लाल, अब तुम हीरो हो। जब भी किसी चीज को ऐसे काटा जाता है, बोले हाँ सर ऐसे ऐसे काटा जाता है, तो एक दो तीन चार, चार का दो गुना आठ हो जाता है। बोले महाराज ये सब इट्स बहुत ज्यादा क्लियर है। तो हमने कहा ठीक है, अगर ये आठ है, बोले हाँ सर, तो ये तीन है, ये तीन है, ये तीन है, तो तीन तीन छह तीन नौ, नौ प्लस आठ बराबर हो गया सत्रह। बोले सर आप क्या करेंगे? हमने कहा अगर कहीं तुमको लगे कि अतुल अवस्थी सर बवाल कर रहे हैं तो हमको रोक देना। सत्रह, सत्रह के बाद अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस और ये तेईस। तो अब हमको बताओ क्या अतुल अवस्थी कहीं भी गलत है? क्या अतुल अवस्थी कहीं भी गलत है? मैं आपसे बार बार कहता हूं कि क्वेश्चन जब तुम कहीं छुओ तो कोई कहे कि अच्छा बताओ आंसर कितना आएगा, तो ये मत कहना कि वो मेरे हिसाब से बाईस आना चाहिए, मेरे हिसाब से तेईस आना चाहिए। कह दो सुनो तेईस बोल रहा हूं। बोले मान लो तेईस ना हुआ तो? बोले सुनो तुम्हारी सातों पुस्तकों की औकात हो तो साढ़े तेईस करके दिखा दो, तब पढ़ने में मजा आता है कि यार ये बंदे में एटीट्यूड तगड़ा है यार, ये गजब तरीके से कोई कह रहा जितने पे हाथ रख दिया तुम्हारी सात पुश्तें बैठ जाएंगी ना, तो भी उसमें एक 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 आधा ट्रायंगल एक्स्ट्रा निकाल दो तो जो कह दोगे सर हार जाएंगे। तो ये ये मजा आता है पढ़ने पर। अब मरे भूखों की तरह देख रहे हैं सर हमारा तेईस आया है सर, सर देखिए हमारा सही है, सर देखिए हमने सही किया है। अरे तुम फॉर्मेट बताओ, फॉर्मूला फॉर्मूला हटा लिया, रिमेनिंग ट्रायंगल हो गए, जहां से आंसर आ गया, आधा ट्रायंगल आप एक्स्ट्रा दिखा दीजिए तो हम माने। तो क्वेश्चन छूने का अंदाज होना चाहिए कि यार ये बंदा एक बार हाथ रख दिया तो इसके अलावा क्वेश्चन, ये आदत में डालो अपने, आदत में डालो अपने। आ रही बात समझ में? Then none will be the right answer. Try करो, लो सोच के दिखाओ। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है। एग्जाम में आजकल इसी तरह नंबर के सवाल आते हैं। ये तुम्हारा इक्कीस सेकंड है, लो करके देखो, सोचो। और करता कुछ नहीं है। अवनी कह रही है सर आपकी इंग्लिश से कुछ कुछ होता है, दांत टूट जाएगा ना तो बहुत कुछ होगा फिर। इधर देखो, अगर मैंने आपसे बोला इसको छोड़कर बाकी सभी प्राइम नंबर है, इसे छोड़कर बाकी सभी अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर है, जिनका गलत हो गया सॉरी बोल के आगे बढ़ लो, चलो सॉरी बोल दो आगे बढ़ लो, बाकी सभी प्राइम नंबर है। ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ तुमको। आज देखो तुम्हारी गलतियां बताता हूं। देखो क्वेश्चन छूने का अंदाज, छूने का अंदाज मैं बार बार कह रहा हूं। मैं ये चाहता हूं कि तुम्हारी ऐसी ऐसी ऐसा तुम्हारा तरीका हो जाए कि तुम जो क्वेश्चन छूने का अंदाज बदलो। मैंने आपको पहले भी बोला है, आसान क्वेश्चन को भी ऐसे टच करो कि सर पांच सेकंड में जवाब आ गया, सर मेरा इतने सेकंड में जवाब आ गया। मैं बार बार आपसे कहता हूं क्वेश्चन छूने का अंदाज बदलो। मान लो मेरी बात, लगा लो दिमाग जितना लगा सकते हो, आराम से सोच लो। बात मेरी सही लगे तो समर्थन करना कि मेरा कहना सही है कि नहीं। देखो एक बात हमेशा याद रखना, वरना लपेट लिए जाओगे। मैं तुमको कल भी समझाया था, आज भी समझा रहा हूं। तुमको पता है एल एम एक साथ है, बारह तेरह सत्रह अठारह बाईस तेईस, तो स्वाभाविक सी बात है साथ में केवल एक ही चीज लिखी है, ए बी, सही हो गया। पूरा ऐसे नहीं देखा जाता कि एम से क्यू कैसे आया, ये किससे आया। ये हमारा सेकंड थॉट है, ये हमारा सेकंड थॉट है। फर्स्ट थॉट ये है कि इजीएस्ट फॉर्म टू, यानी असेंडिंग ऑर्डर देखते हैं, सबसे easiest form L M Q R V W, यानी जो कुछ आएगा वो सात का आएगा, जो कुछ आएगा एम एन होता, के एल होता, जो आएगा सात का आएगा, ए बी सात का है, यही आंसर हो गया, सीधी बात, नो बकवास। तो उतना ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। इसका बताओ, इलायची, काजू, बादाम, मूंगफली, कौन सा अलग है? सोच के जवाब देना, जो तुम सोच रहे हो उससे कहीं ज्यादा अलग आंसर है। जल्दी से। अच्छा मेरी मेरा पढ़ाया समझ में आता है बेटा? एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ ना। तुम लोगों को टॉपिक वाइज इसी सेशन में पढ़ाऊंगा, तुम लोगों को टॉपिक वाइज इसी सेशन में पढ़ाऊंगा, देखना। बात समझ में आए तो मुझे बताना कि मैं जो कह रहा हूं और बात सही है कि नहीं। जल्दी से बोलो, cashew nut, almond, ground nut क्या होगा? सोचो। अब मैं बताता हूं क्यों अतुल अवस्थी के पास आओ। ये देखो, ये है इलायची, ये है काजू, ये है बादाम और ये है मूंगफली। अभी बताओ। अच्छा, ये मुझे लगाने की जरूरत क्यों पड़ती है? ये क्या आप छोटे बच्चे हैं? लेकिन कम से कम इंटरेस्ट पैदा होता है। सर हम रीजनिंग में बोर नहीं होते हैं। ये सारे के सारे, सारे के सारे समझ गए ना, ये अलग हो जाएगा, ये अलग, ये ड्राई फ्रूट्स में आ गए, ये अलग हो जाएगा। बोले सहमत है? ठीक है, लव यू टू बेटा, लव यू टू। एक बार अंगूठे वाला बटन दबा के अटेंडेंस लगा दो यार, एक बार अंगूठे वाला बटन दबा के अटेंडेंस लगा दो। ये बताओ, ये सीपीसी सवाल है कि नहीं? सीपीसी का फुल फॉर्म कितने लोग जानते हो? मेरे पुराने विद्यार्थी इससे पता चल जाएगा कि मेरे पुराने विद्यार्थी इसमें कितने हैं। सीपीसी, ये, ये सीपीसी सवाल है, it's a just a CPC सवाल। कितने लोग जानते हो सीपीसी सवाल का मतलब क्या होता है? जो मेरे पुराने बच्चे हैं उनको पता है कि सीपीसी का मतलब क्या होता है। कितने लोग जानते हो सीपीसी का मतलब?
ये इट्स अ जस्ट सीपीसी सवाल। कितने लोग जानते हो? मैं समझ जाऊंगा कि ये मेरे पुराने बच्चे हैं। हमारे पास भी पहचानने के बहुत पैंतरे हैं कि कौन है जो पुराना विद्यार्थी। सीपीसी सवाल, हाँ, जो नए बच्चे हैं आज के बाद याद रखना, तुम्हारी पहचान ऐसे होगी। सीपीसी का मतलब होता है चरम पर चूरन सवाल। ये चरम पर चूरन सवाल है। It's a just a CPC सवाल। इससे आसान सवाल ब्रह्मांड में बन ही नहीं सकता। बोले क्या बात कर रहे हैं सर? देखो, चार में एक कम कर दिया, तीन आठ में एक कम कर दिया, सात नौ में एक कम कर दिया, आठ छह में एक कम कर दिया, पांच, तो सात में एक कम करेगा छह। जय श्री सीताराम, जय श्री सीताराम, जय Shri Sitaram. A will be the right answer. It's a just a CPC सवाल, इट्स अ चरम पर चूरन सवाल, लॉट ऑफ चूरन सवाल है कि नहीं? तो कम से कम इंटरेस्ट बना रहता है। ओ आई सी, ये करके दिखाओ जरा, आओ बाबू भैया ये करके दिखाओ। और अगर हमसे एक बार भी कह दिए अरे sir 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 इतना ट्रायंगल होगा, जितने पे हाथ रखना अगर उससे कह दो किसी की औकात तो आधा ट्रायंगल एक्स्ट्रा दिख करके दिखाए। कॉन्फिडेंस डेवलप करो कि हाँ सर ये मेरा इस लेवल का कॉन्फिडेंस है। बताओ कितने ले आऊंगा बालक, ले आऊंगा, लोड नहीं लेना। ओहो गया, अरे यार, अब हम बताएं, आओ हम बताएं कैसे होगा। एक बार में गिनना और तभी तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। एक, दो, तीन, चार, पांच, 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 यह है चार, यह है पांच, पांच हो गया। पांच है तो सेम पांच यहां भी होगा, पांच यहां तो सेम ही डायग्राम तो है, पांच पांच दस हो गया। बोले सर आप क्वेश्चन सॉल्व करने से बचते कितना है? मैंने कहा हाँ बचता हूं, काम उतना करो जितना जरूरी हो। पांच पांच दस, दस के बाद ये वाला हो गया ग्यारह और ये वाला हो गया बारह। भाई अगर इनमें पांच है तो सेम डायग्राम यहां है ना, तो पांच पांच दस और दस दो बारह हुआ कि नहीं हुआ? दस दो बारह हुआ कि नहीं हुआ? दस दो बारह हुआ कि नहीं हुआ? सहमत हो मेरी बात से? दस दो बारह हुआ? बोले हाँ सर। बस इसका आंसर बताओ। इसमें तो आधे लोगों की हवा टाइट हो जाएगी, सर ये वाला सवाल तो हम देखे ही नहीं। तुमको एक इसकी बहुत ही लाजवाब ट्रिक बताता हूं, इसकी एक बहुत ही लाजवाब ट्रिक बताता हूं।
लाजवाब ट्रिक बताऊंगा, बात सही लगेगी तो समर्थन करना कि सर बस ऐसे ही बता दीजिए तो मजा आ जाए। इसमें सिर्फ ऑप्शन हटाना है। देखो उसमें बोला पहचान के जहां लड़कियां कार्यरत हैं लेकिन भी अविवाहित है, यानी लड़कियां हैं जो काम करती हैं लेकिन अविवाहित हैं। जैसे अब हटाएंगे कैसे कि यहां पे अगर हम आपसे बोले आंसर क्या होगा, तो ये तीन केवल कार्यरत हैं, ना लड़की है ना विवाहित है, एक केवल लड़की है, सात केवल विवाहित है, ये छह जो है लड़की है और विवाहित है, यानी ऐसी लड़कियां जो कार्यरत हैं लेकिन विवाहित नहीं है। तो चार क्या है, कार्यरत है और विवाहित है। पांचवा क्या है, कार्यरत है विवाहित है, ये सब है, यानी बचा क्या आपके पास। इसको हमेशा इस हिसाब से किया जाता है, ऑप्शन हटा के किया जाता है। उसने बोला अविवाहित है लेकिन अविवाहित है, शादीशुदा नहीं है, तो केवल दो ही लोग हैं जो कार्यरत हैं और क्या है, दो ही लड़कियां हैं जो कार्यरत हैं अविवाहित। अब जिनका गलत हुआ वो मोहब्बत से मुझसे माफी मांग सकते हैं। आप मोहब्बत से मुझसे सॉरी बोल दीजिए, मैं आपको बिल्कुल परेशान नहीं करूंगा, एकदम परेशान नहीं करूंगा। लेकिन एक्सेप्ट कर लो कि हाँ सर मेरा गलत हो गया, जल्दबाजी में गलत हुआ, कॉन्सेप्ट में गलत नहीं हुआ। मैं बार बार कहता हूं इस तरह हटा दिया करो, जो शेष नंबर बचा वो तुम्हारा आंसर हो गया। ये करके दिखाओ, आज का सबसे बेहतरीन सवाल, सबसे बेहतरीन सवाल। अगर बात समझ में आ जाए तो हमें बताना कि सबसे बेहतरीन सवाल लगे कि हाँ सर इस तरीके के सवाल अगर हमने कर लिए तो हमारा काम हो जाएगा। ट्राई करो, गो हेड, ट्राई करो, बात सही लगेगा समर्थन करना। लव यू टू बेटा। कभी जैसे ना तुम लोग एमएनसी सेक्टर आओगे ना, जैसे तुम लोग आगे चल के जब जॉब वॉब करोगे तो यहाँ पे इंग्लिश जो बोल रहे हो, जैसे तुम लोग मेरी इंग्लिश का मजाक उड़ाते हो, अरे सर इंग्लिश बोलिए, तो जो नए नए ये जो एमएनसी कंपनी में आओगे ना, बस यहाँ पे दो तीन शब्द हटा दिए जाए, you know, like, understand, under pipeline, ये कुछ ऐसे शब्द हटा दिए जाए, मर जाएंगे एमएनसीज वाले अंग्रेजी बोलने में भाई साहब। You know like फिर ऐसा हुआ कि लाइक मैं वहां पे गया, लेकिन लाइक फिर ऐसा होने लगा कि लाइक मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, लाइक लाइक ये समझ रहे हो कि लाइक मैं फिर ऐसा लाइक हटा दो तो मर जाएं, और you know फिर you know like फिर ऐसा हो गया, you know like बस इतने में खत्म हो जाती है पूरी अंग्रेजी। उससे अच्छा तो हम ही लोग हैं कम से कम। <laughs> प्लस तेरह, प्लस चौदह, प्लस पंद्रह, प्लस सोलह, प्लस सत्रह, ठीक, प्लस सत्रह, एक सौ सोलह will be the right answer, एक सौ सोलह will be the right answer, एक सौ सोलह will be the right answer. इसका आंसर बताओ। हाँ, कभी भी आना, कभी दिल्ली उल्ली आओ, देखो तुमको इतनी मजा आएगी। जो हमारे घर की तरफ के लड़के हैं ना, वो दिल्ली वाले लड़कों की इतना मजा लेते हैं। इसलिए नहीं कि मैं दिल्ली वाले लोगों को गलत कह रहा हूं, नहीं, ये जो नए नए आते हैं ना, जो दूसरों को कुछ नहीं समझते हैं, वो बस कुछ दिन दिल्ली रह के जाएंगे, फिर इसके बाद you know like तो फिर ऐसा हो गया, फिर मैं ये लाइक मेरे को समझ में नहीं आ रहा, लाइक मैं सोच रहा हूँ कि अब कैसे कुछ अच्छा करूँ, लाइक आप समझ रहे हैं ना। तो मैं कहा हद हो गया भाई साहब, ये लाइक बेचारा अकेले कितना कुछ संभाले है। <laughs> <laughs> आराम से सोचो आंसर क्या होगा। टाइमर ये है, टाइमर ये है, हाँ तभी मुझे कुछ मिस्टेक लग रहा था। इसे माइनस वन कर लेना बेटा, अब समझ में आ गया। इसे माइनस वन कर लेना, it's a minus one, it's a minus one. भैया खुश रहो। मेरी क्लास कितनी बजे जल्दी? कल से ग्यारह बजे सभी लोग आ रहे हो कि नहीं? कल से रोज सुबह ग्यारह बजे मेरी क्लास की टाइमिंग सभी को पता चल गई। मेरी क्लास की टाइमिंग क्या है? रोज सुबह ग्यारह बजे। इसमें टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगा, रोज सुबह ग्यारह ग्यारह बजे, ठीक है, रोज सुबह ग्यारह बजे, ठीक है ना, रोज सुबह ग्यारह बजे। अब आप लोगों को टॉपिक भी इसी के अंदर मिल जाएगा कि सर आप इसकी कोई टॉपिक बता दीजिए, सर ये कैसे करें, है ना, ठीक है। अब जरा देखो, अगर मैंने आपसे कहा, अब देखो जैसे ये माइनस वन है, ठीक है ना, यहां पे देखो प्लस थ्री है, यहां पे देखो प्लस फाइव है, तीन पांच छह नहीं प्लस सेवन होगा, यानी चौदह आना चाहिए, फिर प्लस नाइन होगा, फिर इस तरीके से, यानी ऑड नंबर ऐड हो रहा है, ऑड नंबर ऐड हो रहा है, ऑड नंबर ऐड हो रहा है। बोलो सहमत हो? तो ये वाला आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और बेटा जी अभी भी मैं कह रहा हूं कि इस बार एसएससी जीडी का पेपर जो लोग दे रहे हैं रेलवे, तुम लोग ये सोच रहे होगे कि सर एसएससी जीडी क्योंकि कल ही इसका फॉर्म आया है, इसलिए आज मैं आप लोगों से कह रहा हूं मेरे कहने पे ये मान लो हर साल तुम तैयारी कर लिए ना, इस बार मेरे नाम पे सोच लो कि मेरा एक हजार रुपये कहीं गिर गया, आठ सौ निन्यानवे रुपये, सिर्फ आठ सौ निन्यानवे रुपये सोच लो कहीं गिर गया। मैं कसम से कह रहा हूं कि जिंदगी भर बड़े भाई की तरह तुम ये सोचोगे कि सर आप कहीं मिल जाइए तो हम आपको सीने से लगा लें। अगर मेरी बात जेन्युइन लगे तो मुझे आज ही फॉर्म भरना, क्योंकि कल से फॉर्म भरना शुरू किया जाने लगा है। और जो मैं दे रहा हूं अगर अप्रोप्रिएट लगे, थोड़ा इस चीज को दिमाग से निकाल के अरे अतुल सर बेच रहे हैं, तो अगर मैं बता रहा हूं, इन्फॉर्म कर रहा हूं, तुम्हें लगे कि नहीं सर इस बार एसएससी जीडी में आप लोगों ने सच में बहुत तगड़ा व्यवस्था रखा है, तो बस लव you Atul sir बोल देना, मैं समझ जाऊंगा कि हाँ तुमको समझ में आई बात। देखो SSC, SSC adda247 dot com पर चले जाना, ऑल कोर्सेज पे चले जाना, एसएससी पे चले जाना और एसएससी जीडी पे चले जाना। ये अभी वीर बैच तीस तारीख से आ रहा है, लेकिन इसके पहले ये वीर बैच है, इसके पहले वर्दी 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, 5.0, 6.0, ये हम सब पढ़ा चुके हैं और वो सब इसके अंदर है, वो सब इसके अंदर है, महापैक के अंदर है, वीर इसके अंदर है, प्रज्ञान इसके अंदर है। जितने हम आगे नए बैच बनाएंगे जब तक एग्जाम नहीं हो जाता वो सब इसके अंदर फ्री होंगे। अब देखो इसके अंदर है क्या, मैं बार बार कह रहा हूं, जेन्युइन लगे तो मुझे फॉलो करना। तीन हजार नौ सौ निन्यानवे लिखा है, ये कमाल देखो वाई टू सेवन टू जो मैं तुमको लगवाता हूं, जिसके लिए मैं हमेशा तुमको बोलता हूं कि मत लगाया करो और कोई कूपन कोड, मैं सभी से बोला हूं कूपन कोड वाई टू सेवन टू, इस तरीके के कूपन कोड लगा के कुछ नहीं मिलेगा। यहां पे कूपन कोड लगा लो वाई टू सेवन टू और अप्लाई कर दो। अब तुम देखो ये नौ सौ उन्नीस का हो गया, चार हजार का था तीन हजार नौ सौ निन्यानवे, एग्जैक्टली सेवेंटी सेवन परसेंट ऑफ हो गया नौ सौ उन्नीस। अभी भी मत मानो, अभी भी मत मानो, कमाल देखो वाई टू सेवन टू का। कूपन कोड कभी भी गलत मत लगाया करो बेटा, तुमको कई बार समझाया, चाहे रेलवे खरीदो चाहे कुछ भी।
आपको कूपन कोड इतना बड़ा बड़ा लिखता हूं, फिर मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज करेंगे अतुल सर मेरा ये दिक्कत हो गया, वाई टू सेवन टू लगाओगे, ठीक है। इसमें जरा देखो दो हजार तीन सौ तेरह रिकॉर्डेड वीडियो है, इस जन्म में देख लोगे पूरे। अब बोले सर ये इतने रिकॉर्डेड वीडियो हैं कैसे? बेटा जी याद रखना, इसमें एक ही सब्जेक्ट को पढ़ाने वाले, एक ही ज्योग्राफी को पांच लोगों ने पढ़ाया है, एक ही परसेंटेज को छह छह टीचर ने पढ़ाया है। तुमको जिसकी टोन समझ में आती है उससे पढ़ो। सोचो क्या लाजवाब चीज है, बोलो हां या ना, पहले एक्सेप्ट करो हां या ना, कितनी लाजवाब चीज है। एक ही चीज को कितने लोगों ने, यानी एक ही एक ही प्रॉफिट लॉस को पांच लोग पढ़ा रहे हैं। तो ये वाले टीचर का समझ में नहीं आ रहा, इसका देख लो, इनका नहीं समझ में आ रहा, इसका देख लो, इनका नहीं समझ में आ रहा, इसका, तो किसी से भी पढ़ो। इतने रिकॉर्डेड नंबर ऑफ वीडियो है ये, ये नंबर ऑफ वीडियो है, ये बात याद रखना। और एसएससी जीडी की जितनी किताबें हैं वो एक सौ तिरासी किताबें, ये बुक्स क्या हो जाएंगी, फ्री हैं आप लोगों के लिए, पूरा का पूरा बारह महीने के लिए, यानी पूरे इसकी वैलिडिटी बारह महीने के लिए है, ठीक है ना। लेकिन कूपन कोड बार बार कह रहा हूं। अब देखो टेस्ट सीरीज देखो, अब ये ती-, तीन हजार दो सौ छह, तुम्हारी आंखें गलत नहीं देख रही, इकाई ढाई सैकड़ा सही गिने हो, और वो भी टॉपिक वाइज, वो भी टॉपिक वाइज। कहां मिलेगी टेस्ट सीरीज बताओ? ये रेलवे के लिए इंपॉर्टेंट नहीं, रेलवे का महा-, महापैक इससे महंगा है, इसमें ले लोगे तो इसमें तुम्हें तीन हजार दो सौ छह टेस्ट सीरीज, वो भी डिटेल हल के साथ मिल जाएगी, ये भी डिटेल हल के साथ मिल जाएगी, तुमको अलग से हल करने की जरूरत भी नहीं ना, किसी को तेल लगाने की जरूरत, भैया चौथा बता दीजिए, पांचवा। दूसरी बात, पांच सौ प्लस घंटे की लाइव क्लास है बेटा जी, और ये आगे चल के एक हजार घंटे की लाइव क्लास हो जाएगी। लेकिन मैं अभी भी सबको समझा रहा हूं, एक बार मैं कह रहा हूं कि लो मान लो अतुल अवस्थी पे एहसान कर दो कि सर जाइए आप भी क्या याद रखेंगे, आपके नाम पे आठ सौ निन्यानवे खर्च कर दिया, और जो मेरे ऊपर एहसान करके Y two seven two coupon code लगा के अगर ये खर्च कर रहा है, ये ऐप के थ्रू खरीदोगे आठ सौ निन्यानवे का पड़ेगा, आठ सौ निन्यानवे ऐप के थ्रू खरीदोगे, वहां क्वाइन अप्लाई करना मत भूलना, क्वाइन जरूर अप्लाई कर लेना। और ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं, अगर जितने लोगों ने, जितने लोगों ने ये कर दिया कि सर आप पे एहसान कर दिया जाइए आठ सौ निन्यानवे का खरीद लिया, तो जब सिलेक्शन हो जाएगा ना तो अपने छह महीने की सैलरी भी मेरे नाम कर देना। वरना जब सिलेक्शन के बाद एक डिब्बा मिठाई लेकर आते हो, सर हमारा सिलेक्शन हो गया, तो उम्मीद होती है कि उस एक किलो की मिठाई के डिब्बे में अतुल सर एक ही लड्डू उठाएं, कहीं दो ठो उठा लिए तो अरे सर अभी बाकी जगह भी बांटना था, आप तो दो ठो ले लिए। और जब हम आठ सौ निन्यानवे में बेच के सबको ये बताते हैं कि भैया इसको ज्वाइन कर लो, ज्वाइन कर लो, और सबको सब कुछ गला भर के नोट्स देते हैं, तो फिर किसी को कोई दिक्कत नहीं होती। उसमें भी हम ही को ब्लेम करते हैं, आपके कहने पे हम खरीद लिए थे। तो हम बार बार आपसे कह रहे हैं, इतने रिकॉर्डेड भी बढ़ा बढ़ा के देखना है, जल्दी जल्दी तैयारी करना है कर लो। टेस्ट सीरीज ये है तुम्हारे पास, ई बुक ये है, सारी किताबों की पीडीएफ है, तो खरीद लो, चाहे रेलवे एसएससी जीडी वालों एसएससी जीडी महापैक ले लो और ये कूपन कोड लगा लो, मान लो मेरा कहा, ठीक है। बाकी मेरे ऊपर छोड़ दो। क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। खुश रहो, मस्त रहो, सलामत रहो। शाम छह बजे हम जुड़ेंगे और इस समय मैं टॉपिक वाइज शुरू करूंगा तगड़े तरीके से, ठीक है। तो परेशान नहीं होना, मस्त रहिए, खुश रहिए, सलामत रहिए। ईश्वर सद्बुद्धि दे।